Hi friends, question number four देखते हैं, ठीक है। One day a rickshaw puller earned one sixty rupees. Out of his earning he spent sixteen upon three by five on tea and snacks and fifty upon one by two on food and sixteen upon two by five on repairs of the rickshaw. How much did he save on that day? ठीक है, देखो क्वेश्चन समझो। एक rickshaw puller है, उसने एक दिन एक सौ साठ रुपया कमाया, ठीक है, एक सौ साठ रुपया वन हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़ अर्न किया, ठीक है। तो अर्न किया तो उसने क्या किया, उस वन सिक्सटी रुपीज़ का मतलब twenty six upon three by five rupees जो है रुपीज़ का वो टी और स्नैक खा लिया, और fifty upon one by two rupees का उसने घर के लिए राशन पताई के लिए यूज कर दिया। Sixteen upon two by five जो है rickshaw में थोड़ा प्रॉब्लम हो जाने के कारण जो है उसको रिपेयर करने के लिए उसमें खर्च कर दिया। तो क्वेश्चन कह रहा है कि बताओ अब भी जो है उस दिन जो है rickshaw puller कितना रुपया सेव किया होगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं कि जो rickshaw puller जो है वह कितना रुपया, कितना रुपया वह खर्च किया है उसको ऐड कर लेते हैं, और उस खर्च किए हुए रुपीज़ को उसके सम को हम क्या कर रहे हैं कि जो भी अर्न किया है उसमें से सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमारा निकल जाएगा कि rickshaw puller जो है उस दिन कितना रुपया सेव किया होगा, ठीक है। तो देखो rickshaw puller जो कितना रुपया अर्न किया, उसने अर्न किया, उसने अर्न किया वन सिक्सटी रुपीज़, ठीक है, वन सिक्सटी रुपीज़ उसने अर्न किया, ठीक है। अब उसमें से जो भी वन सिक्सटी रुपीज़ अर्न किया तो उसने twenty six upon three by five rupees जो है उसने जो है क्या चीज़ पे खर्च कर दिया, उसने टी, टी और स्नैक पे, टी और snacks पे, ठीक है। और fifty upon one by two rupees जो है उसने खर्च कर दिया फूड पे, ठीक है। और जो है sixteen upon two by five जो है अपने rickshaw को रिपेयर करने के लिए, रिपेयर ऑफ द rickshaw, ठीक है, rickshaw पे खर्च कर दिया। अब पूछ रहा है कि अब उसने इतना खर्च करने के बावजूद भी वह उस दिन कितना रुपया सेव किया था। तो सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, जो भी स्पेंट है, जो भी स्पेंट है उसको ऐड कर लें, जो भी खर्च हुआ है उस सारे खर्च को हम ऐड कर रहे हैं, ठीक है। तो देखो स्पेंड, देखो स्पेंड नहीं लिखे क्योंकि यह खर्च हो गया इसलिए हम स्पेंड यूज किया है, ठीक है। तो twenty six upon three by five plus fifty upon one by two plus sixteen upon two by five, ठीक है। तो देखो छः सिक्स फाइव जा कितना हो थर्टी, और आपका थर्टी के ज़ीरो और फाइव टू जा ten, ten three thirteen, one thirty plus three कितना हुआ one thirty three by five plus fifty two जा फिफ्टी टू कितना hundred, hundred into one hundred one by two plus sixty five जा एटी और टू एटी टू हो गया, ठीक है, एटी टू हो गया बाई फाइव। अब हम क्या कर रहे हैं, इसको ऐड करने के लिए क्या करेंगे, सिंपली इसका डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर का सेम करेंगे। पहले डिनोमिनेटर का सेम करने के लिए क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे, फाइव और टू का एलसीएम लेंगे तो हमारा टेन आएगा। अब फाइव से टेन को डिवाइड करें कितना बार डिवाइड होगा आपका टू बार में, तो टू से वन थर्टी थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री टू जा सिक्स, थ्री टू जा six and then and then two one जा टू प्लस टू से टेन को डिवाइड करें कितना बार होगा फाइव बार में, देन फाइव से वन हंड्रेड वन को मल्टीप्लाई करेंगे मीन्स फाइव जीरो फाइव। अब फाइव से टेन को डिवाइड करें कितना बार में होगा टू बार में, टू से एटी टू को मल्टीप्लाई करेंगे कितना, टू टू जा फोर, एट टू जा सिक्सटीन हो गया, वन सिक्सटी फोर हो गया, ठीक है। तो देखो तो ऐड कर लेते हैं, four plus five nine plus six fifteen, six plus six twelve one thirteen, one plus five six two eight one nine by ten, मतलब nine three five upon by ten rupees उसने क्या किया, खर्च कर दिया। तो सेव कितना किया, चलो इसको एस्पेंड ही लिख देता हूँ, ठीक है, एस्पेंड, ठीक है। और यहाँ सेव कितना सेव किया, तो उसने सेव किया जो भी अर्न किया होगा, अर्न कितना 160 में से हम 935 को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ देखो डिनोमिनेटर में क्या वन है तो इसका एलसीएम लेंगे तो हमारा कितना होगा हंड्रेड, सॉरी यहाँ पर टेन होगा जी, टेन हो गया, ठीक है। अब वन से टेन को डिवाइड करें टेन बार में, देन टेन से वन सिक्सटी को मल्टीप्लाई करेंगे तो sixteen hundred minus nine thirty five. जब सिक्सटीन हंड्रेड में से नाइन थर्टी फाइव को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारा कितना आएगा, टेन में से फाइव गया फाइव और ये नाइन में से थ्री गया, नाइन में थ्री गया सिक्स हो गया, नाइन में से थ्री गया सिक्स, उसके बाद जो होता है आपका ये कितना हो गया फाइव, ये फिफ्टीन हो गया, फिफ्टीन में से नाइन गया आपका सिक्स हो गया, ठीक है, बाई टेन। तो अब देखो अब हम क्या करेंगे, हम इसे फाइव से कैंसिल, फाइव टू या टेन और इसे फाइव से कैंसिल करते हैं तो कितना हो जाएगा, देखो और डेसिमल में आपका आंसर नहीं है, डेसिमल में दिया तो हम इसे इजीली डेसिमल में कर देते क्योंकि यहाँ decimal sixty six upon sixty six point five हो जाता है, लेकिन आपका मिक्स फ्रैक्शन के फॉर्म में दिया इसलिए हम इसे कैंसिल कर रहा हूँ, ठीक है। तो फाइव फाइव पॉइंट फाइव सिक्सटीन हुआ, फाइव फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ठीक है, और बचा कितना, फाइव वन जो फाइव और फाइव थ्री जो फिफ्टीन और फिफ्टीन, ठीक है, वन थर्टी थ्री जो है one thirty three by two हुआ। अब इसको क्या करेंगे हम मिक्स फ्रैक्शन में, तो टू से वन थर्टी थ्री को डिवाइड करोगे कितना होगा, देखो टू से वन थर्टी थ्री को डिवाइड करो कितना बार में, तो आपका सिक्स ट्वेल्व वन थर्टी, तो यहाँ पे भी सिक्स थर्टीन कितना हुआ, ट्वेल्व हुआ, देन वन, तो यहाँ पे डेसिमल लिखे जीरो एंड देन अब कितना हो जाएगा, इसको इसी तरह sixty six upon one by two हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि मिक्स फ्रैक्शन में करना था। तो sixty six upon one by two rupees जो है वह क्या करेगा, उस दिन सेव करेगा। तो ही, ही saved money, ही saved, ही saved sixty six upon one by two rupees on that day, ठीक है। तो प्लीज़ दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें, क्योंकि आपका लाइक एंड सब्सक्राइब ही मोटिवेट करता है दोस्तों। Okay, thank you friends.